दोस्तों, आज मैं आटे के मोदक कैसे बनाए जाते हैं उसकी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। हाय एवरीवन, स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल grahany garden ब्लॉग्स में। मोदक बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक कप दूध लेना है और उसे आधा कप हमें करना है, मतलब एक कप दूध को आधा कप दूध बचना चाहिए, इतना गाढ़ा हमें तैयार कर लेना है। साथ में हमें कढ़ाई रख लेना है। कढ़ाई में जैसे ही गर्म हो जाएगी हमारी कढ़ाई, उसके बाद आधा कटोरी हमें डाल देना है घी। घी को हमें थोड़ा अच्छे से गर्म होने देना है और गैस का फ्लेम हम लोग को पूरी रेसिपी बनते तक कम आंच ही रखना है। साथ में एक कटोरी मैंने लिया है गेहूं का आटा और इसे अच्छे से हमें भून लेना है। दो से तीन मिनट तक हमें आटे को पहले भून लेना है और उसके बाद में आधा कटोरी से भी कम हमें डाल देना है सूजी, जिसे हम लोग रवा भी बोलते हैं। तो रवे को और आटे को हमें लगभग पाँच मिनट तक ऐसे ही मीडियम आंच पे भूनते रहना है, जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए और इसकी सौंधी सौंधी खुशबू ना आए। जब खुशबू आने लग जाए तो समझिए कि हमारा आटा भूनकर रेडी हो चुका है। उस दोस्तों, आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हर दिन मेरे ऐसे नए नए ब्लॉग्स आते रहते हैं। उसके बाद में जब ऐसा हमारा आटा पूरा भूनकर रेडी हो जाएगा तब हमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डालना है। जैसे मैंने काजू डाल दिया है और कुछ चिरौंजी है, कुछ तरबूज के बीज है। मीठे में जो हमारे ड्राई फ्रूट्स डलते हैं उसे हमें डाल देना है और दो से तीन मिनट तक और हमें इसे कलची को चलाते रहना है, मतलब भूनना है आटे के साथ में। अगर हमारे ड्राई फ्रूट्स इस तरह से अगर हम लोग भूनते हैं तो इसका टेस्ट बहुत ही बेस्ट हो जाता है। उसके बाद हमें इसमें डाल देना है नारियल की। दोस्तों, ये जो ड्राई फ्रूट्स हो या फिर नारियल किस हो, मतलब ये जो भी चीज़ें अगर हमें इसमें ऐड करना है वो हमारी आवश्यकता के अनुसार हम लोग ऐड कर सकते हैं। साथ में दो से तीन इलायची का मैंने पाउडर डाल दिया है और इसे दो तीन मिनट और हमें चलाना है। साथ में फिर जो हमारी किशमिश वगैरह है इसे भी हमें डालना है और एकदम गैस का फ्लेम एकदम लो कर देना है और उसी पे हमें इसे चलाते रहना है। जैसे ही थोड़ा अच्छे से हमारे ड्राई फ्रूट्स सूख जाएंगे उसके बाद में जो दूध हमने गर्म करके रखा है उसे हमें थोड़ा-थोड़ा इसमें डालना है और घुमाते रहना है, मतलब अच्छे से हमें इसमें मिक्स करना है। तो ये देखिए धीरे-धीरे हमें इसमें मिक्स करना है। अभी थोड़ा सूखा लग रहा है ये, तो हमें थोड़ा-थोड़ा करके ही दूध हमें डालना है। अगर आपके घर में अगर मलाई हो तो आप मलाई भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे यहाँ मलाई नहीं थी, दूध बचा था तो मैंने दूध को ही अच्छे से एक कप दूध को गर्म करके इसमें डाल दिया है। बस थोड़ा-थोड़ा दूध हमें डालते जाना है और इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। दो मिनट भी नहीं लगेगा मिक्स होने के लिए। और उसके बाद गैस बंद करके हमें और अच्छे से इसे मिक्स करना है।
गैस बंद करने के बाद में भी हमें इसे चलाते रहना है, नहीं तो नीचे से हमारी कढ़ाई में लग जाएगा आटा। और फिर थोड़ा सा हमें इसे ठंडा होने देना है, आ, जैसे हाथ में पकड़ने लायक। और ठंडा होने के बाद में हमें इसमें डाल देना है शक्कर। शक्कर का पाउडर मैंने पहले ही बना कर रख लिया था, लगभग आधा कटोरी मेरा शक्कर का पाउडर है। और इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। ठंडा होने के बाद में ही शक्कर को हमें मिक्स करना है, ये बात आप ध्यान रखना। अगर ज़्यादा ही सूखा हो तो इसमें थोड़ा सा दूध डालकर या फिर घी डालकर हम लोग थोड़ा सा इसे सॉफ्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए मेरा बहुत ही अच्छा सॉफ्ट हो चुका है, मतलब ये हमारा रेडी हो चुका है मोदक बनाने के लिए। अब आसानी से हाथ से हम लोग मोदक इसके बना सकते हैं। अगर आप चाहे तो सांचे से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं हाथ से ही बना रही हूँ क्योंकि हाथ से मुझे बहुत आसान लगता है, झटपट जल्दी बन जाता है। क्योंकि सांचे में बहुत ऐसा लगता है इसमें भरो उसमें भरो और फिर दबाओ फिर निकालो। उससे अच्छा हाथ से जिस प्रकार से हम लोग आ, रोटी की लोई बनाते वैसे लोई बना लेना और थोड़ा सा ऊपर उठा देना है, क्योंकि मोदक का जो आ, भाग होता है वो ऐसे ही उठा हुआ होता है। तो बस इस प्रकार से हथेली पे रखकर हमें थोड़ा थोड़ा करके ऊपर उठा के बना लेना है। अगर आपको डिजाइनदार बनाना है तो इसमें जो कांटे वाली चम्मच होती है, कांटे वाली चम्मच से हमें थोड़े थोड़े इसके आ, मतलब थोड़े थोड़े दूर में हमें इसे लाइन गिरा लेना है। तो ये हमारे डिजाइनर वाले भी मोदक बनकर रेडी हो जाएंगे। तो दोस्तों आज की मेरी ये रेसिपी आप लोगों को कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अभी गणेश उत्सव आना आने वाला है, इसीलिए मैंने आज ये मोदक की रेसिपी शेयर की है। और कोई ज़रूरी नहीं है कि गणेश उत्सव में ही हम लोग ये रेसिपी बनाकर रेडी करते हैं। अगर हमारा जब भी मन हो खाने का, हम लोग इस प्रकार की रेसिपी बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं ऐसे ही न्यू रेसिपी के साथ में। Bye bye.